हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टो अवर यूटूब चैनल आसान राफो यू अनंद चतुरधि के दिन बप्पा की परतिमा का विशारदन किया जाता है। आएँ जान लेते हैं इसकी सुत्स, टिती के बारे में दोस्तो भादरपत सुकल करेंश चतुरधि का वरत और गणरपति स्थापना 19 सितंबर दिन मंगलवार को की जाएगी चतुर्थी तिती प्रारंब होगी 18 सितंबर की दोपहर 12 बचकर 49 मिनट पर चतुर्थी तिती समाप्त होगी 19 सितंबर की दोपहर 1 बचकर 43 मिनट पर दोस्तो मध्याहन गणेश पूजा का सूब मुरत रहेगा दोपहर 11 बचकर 1 मिनट से दोपहर 1 बचकर 28 मिनट तक 19 सितंबर वर्जित चंदरदर्शन का समय होगा सुभे 9 बचकर 45 मिनट से रात 8 बचकर 45 मिनट तक दोस्तो एक दिन पूर्वर्जित चंदरदर्शन का समय होगा दोपहर 12 बचकर 49 मिनट से रात आठ बच कर दस मिनट तक दोस्तो गनेश विशरजन 28 सितंबर गुरवार को किया जाएगा आईए अब जान लेते इसकी पूजा विधी के बारी में दोस्तो गनेश चतुर्थी के दिन प्रातकाल स्नान कर घर के मंदिर को शुद्ध कर दीपक जलाएं और व्रत वद दस दिनों की पूजा का संकल्प लें इस दिन के सुब मुरत में भगवान श्री गनेश जी की परतिमा घर लाकर उनकी विरिवत स्तापना करें दोस्तो सबसे पहले परतिमा का गंगाजल से अभिशेक करें इसके बाद उन्हें तिलत कर सिंदूर अर्पित करें दोस्तो उनके प्रिय गैंदे के फूल, पान, सुपारी, इलाईची, दुर्वा की पांच, साथ या एक्किस गाठें अपनी स्द्धा अनुसार अर्पित करें मानेता है कि दुर्वा चलाने से भगवान गणे जल्दी प्रसंद होते हैं और भक्तों के सारे संकत हर लेते हैं दोस्तो अब गणे जी को उनका प्रिय भोग मोदक या लड़ू अर्पित करें पूजा के अंत में भगवान गणे जी की आरती कर उन्हें प्रणाम करें और समा प्रातना करें और अंत में प्रसात का वितरन करें दोस्तो आपको ये वीडियो और जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को जादा से जादा लाइक शेर करें और इसी तरही की वीडियो के लिए हमारे चैनल को अभी सस्क्राइब कर बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आगे आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें